दोस्तों फाइनली वो मिस्ट्री रिवील हो गई है, योगी बाबा कौन थे, यही चल रहा था NSE के स्कैम के अराउंड। और फाइनली पता लग गया है कि Anand Subramanian जो ग्रुप ऑपरेटिंग ऑफिसर रहे हैं NSE के 3-4 साल के लिए, और वही इंसान फाइनली बाबा निकले। ये वीडियो मैंने कल बनाया था जब हम ये फिगर आउट कर रहे थे कि किस तरीके से Anand Subramanian खुद जुड़े हुए हैं और मे बी पॉसिबल है कि वो खुद भी योगी हो सकते हैं। और CBI ने जस्ट अभी ये चीज़ कंफर्म की है कि जी हाँ, NSE के बाबा और Anand Subramanian एक ही इंसान है। किस तरह से हैं अभी इस वीडियो में देखेंगे। जो Anand Subramanian जो कि NSE के बाबा योगी और चित्रा जी के साथ जुड़े हुए हैं, काफ़ी बातें चल रही हैं, काफ़ी मुद्दा बना हुआ है, लेकिन वो अकेले नहीं है, उनकी वाइफ साथ में जुड़ी हैं, सुनीता आनंद जी। जी हाँ, अब सुनीता आनंद जी के बारे में जानते हैं। सुनीता आनंद जी की सैलरी 2014 से 15 की बात करें अगर, तो शुरुआत में बहत्तर सेवेंटी टू लाख से शुरू हुए, 1 करोड़ का पैकेज इनका फिर लगा, फिर लगा 1.15 करोड़ का, और कुछ कुछ महीने बाद ही इनके इंक्रीमेंट होते गए, मतलब प्रमोशंस, मतलब क्या बेहतरीन काम करती रहीं ये, कुछ कुछ महीने में इनको प्रमोशन देनी पड़ी और सीधा डबल ट्रिपल सैलरीज, मतलब एक्स्ट्रा सैलरीज बन इनकी ऐड ऑन होती गई इनकी प्रोफाइल में। अब एक पॉइंट ऐसा आया जब इनकी सैलरी 1.33 करोड़ कर दी गई, लेकिन उसके बाद 2016 में उनका बस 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 मुझे और जॉब नहीं करनी है, और एक तरीके से 2016 के बाद उन्होंने अपना कॉन्ट्रैक्ट कंटिन्यू नहीं किया। और वो जो कितना अच्छा मेहनत से काम कमा रही थी, अपनी हक हलाल की कमाई से पैसा बना रही थी, वो सब कुछ उन्होंने वहीं पे छोड़ दिया। अब Anand Subramanian जी के बारे में तो हम जानते ही हैं, आ, वो तो बामर एंड लॉरी नाम की कंपनी में वीपी वाइस प्रेसिडेंट हुआ करते थे। उनकी सैलरी थी पूरे 15 लाख रुपए, लेकिन इनकी लास्ट सैलरी जो NSE में थी वो थी करीब सवा चार करोड़ रुपए। जी हाँ, 15 लाख से सवा चार करोड़ रुपए का फासला सिर्फ 3 सालों में तय किया आनंद जी ने। कुछ पता नहीं क्या ऐसा फ्यूचरिस्टिक पढ़ाई की होगी जो NSE ने ऐसे महान काम किए और उनको सैलरीज दी ऐसी। तो आनंद जी का सैलरी था करीब सवा चार करोड़, उनकी धर्मपत्नी का सैलरी था करीब सवा करोड़। तो अच्छा खासा पैसा NSE के थ्रू इसको दिया जा रहा था, बढ़िया है। इनफैक्ट आनंद जी की जो सैलरी की रेंज थी ना, महीनों के साथ आपको यहाँ फिर करके लिस्ट में दिखाई देगी, इतना ज़्यादा इनका भी एक तरीके से प्रमोशन होता रहा। कुछ महीनों बाद काफ़ी बार ऐसा हुआ कि इनका सैलरी पैकेज कुछ लाखों के साथ बढ़ा दिया, कभी-कभी करोड़ रुपए भी। तो देखिए यहाँ से मुद्दे काफ़ी खुलते हैं। जो Anand Subramanian जी हैं, अब इनका क्या है, जो ये सैलरी जाती थी वो किसी योगी बाबा के पास भी जाती थी, कुछ कट, अच्छा खासा कट अलग से भी जाती थी NSE के लॉकर्स से, लेकिन Anand Subramanian जी के थ्रू भी जाती थी। अब यहाँ से दो बातें हैं, जो दो बातें चल रही हैं और उसमें से हम बताएंगे कि हमें क्या लगता है। दो बातें क्या हैं। पहला, योगी कोई पॉलिटिशियन है, कोई फाइनेंस मिनिस्ट्री में हैं जिनको एक तरीके से ये पैसे हर महीने पहुंचा करते थे। लेकिन मान लीजिए अगर इनका पैकेज 4 करोड़ रुपए भी था मिस्टर सुब्रमण्यम का पूरे साल का, तो उस केस में अगर एक पॉलिटिशियन की बात करें तो पॉलिटिशियन पूरे साल में चार करोड़ क्या है उसके लिए? तो it becomes difficult to understand that why a politician at a higher level of position, क्योंकि छोटे लेवल का पॉलिटिशियन इतना मैनिपुलेशन नहीं कर पाएगा, तो has to be somebody big, और किसी का सेक्रेटरी भी हो सकता है वैसे, लेकिन जिसकी थोड़ी सी
आवाज़ हो भारी इसका।
एक तरीके से रुतबा हो, और एक तरीके से यहाँ पे ये हो सकता था कि पॉलिटिशियन कोई हो, लेकिन होता तो इतने कम पैसे के लिए इतना बड़ा झोल नहीं करता। और इसमें अगर वो एक तरीके से मिस्टर सुब्रमण्यम कोई एक तरीके से वो एक कठपुतली है, अगर वो कठपुतली भी है तो किसकी कठपुतली है? पॉलिटिशियन की, बिजनेसमैन की, कोई थर्ड पार्टी की? बाबा सच में कोई योगी बाबा होना very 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 low chance कि कोई सच में कोई योगी बाबा होगा हिमालय का, जिनको पैसे जाते थे। अगर योगी बाबा हैं तो उनको पैसे की ज़रूरत नहीं है, तभी तो हिमालय बाबा हिमालय में बैठे हैं, वो मटेरियलिस्टिक दुनिया से ख़त्म हो चुके हैं। उनको NSE से क्या लेना देना, उनको पैसे से क्या लेना देना, तो किस बिना पे वो पैसे जाते थे। दूसरी चीज़, होटल्स की बुकिंग हुआ करती थी उन बाबा के नाम पे। अब होटल की बुकिंग बाबा के नाम पे है और जिस टाइम पे बुकिंग हुई थी उसी टाइम के दौरान उतने ही पैसे का बिलिंग उसी होटल को मिस्टर Anand Subramaniam के अकाउंट में से देखा गया। तो इससे तो कुछ और ही पता लगता है। इस चीज़ को वैलिडेट कौन करता है? इसको वैलिडेट करते हैं NSE के पूर्व चेयरमैन मिस्टर अशोक चावला जी। अशोक चावला जी का कहना है कि योगी बाबा कोई और नहीं, मिस्टर Anand Subramaniam भी हैं, उन वही हैं जो घुमा रहे हैं सारी दुनिया को, चित्रा जी के साथ जुड़े हुए हैं, इनकी वाइफ को लगाया। बेस्ट पार्ट पता क्या है, सुब्रमण्यम और उनकी वाइफ की जॉब पता किस तारीख को लगी थी? फर्स्ट ऑफ अप्रैल। एक अप्रैल था वो डेट जिस दिन इन दोनों की जॉब इकट्ठे लगी थी NSE में। मतलब कितना बढ़िया है ना कि हस्बैंड की वाइफ की जॉब एक ही कंपनी में लगे, एक ही दिन को लगे, और बेस्ट पार्ट इज़ कि वो फर्स्ट अप्रैल हो। तो अप्रैल फूल बनाया, लेकिन अब क्या करें, बन गए, NSE बना, NSE के इन्वेस्टर्स बने, और हम लोगों को पता ही नहीं था क्या हो रहा है। बट नॉनदलेस जो भी था, as per mister Ashok Chawla, it's none anybody else but mister Anand Subramaniam himself who is the Yogi Baba. There is nobody else involved. कोई और फर्जी अकाउंट खोला हुआ है, उसको पैसे देते हैं और ख़ुद उसी पैसे को यूज़ करते हैं, उसका डेबिट कार्ड भी इनके पास है। तो दोस्तों ये सब चीज़ें बाहर आ रही हैं। इसके अलावा बहुत सारी तफ्तीश ई वाई ने भी की है, अर्नेस्ट एंड यंग ने भी की है, और उनके थ्रू भी अगर जो रिपोर्ट उनकी देखी जाए तो एक तरीके से Anand Subramaniam ही जुड़े हुए हैं as the yogi himself. Chitra ji ने एक कहानी बुनी है, एक थर्ड पार्टी को इंट्रोड्यूस किया ताकि उधर फोकस जाए और कह दिया योगी बाबा, और लोग कहेंगे अच्छा योगी बाबा होंगे कुछ शायद जिनसे पूछा जा सकता होगा। तो एक कहानी पे विश्वास बन सकता है। It's a difficult thing to catch. उनको पकड़ेगा कौन? एक आइडेंटिटी नहीं दी, नाम पता कौन है वो लोग, उनकी हिस्ट्री, आधार कार्ड क्या है, कुछ नहीं बताया क्योंकि एग्जिस्ट ही नहीं करता। So there is a Huge likelihood that it's himself, Anand Subramaniam is the yogi. ये आने वाले समय पता लगेगा, हो सका मैं कंप्लीटली गलत हूँ, हो सकता है कोई निकले थर्ड पार्टी, लेकिन एज ऑफ नाउ जो लग रहा है वो यही है। Let's see how it works out. अभी के लिए इतना ही, और डिटेल पता लगेगी आपको अच्छे से बताएंगे। Thank you so much, take care, bye bye.